मैं टिफिन के लिए बहुत ही परफेक्ट नाश्ता का रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो सुबह के जल्दबाजी में आप झटपट इस नाश्ते को बना सकते हैं। इसे बनाने में आपको कोई भी झंझट नहीं होगी और इसे आप नाश्ते में या तो बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। ये फ्रेंड्स, बिना देर किए हुए मैं इस रेसिपी को शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी डाला है। तो सूजी आप कोई सा भी ले सकते हैं, पतली वाली या तो मोटी वाली, दोनों ही इस रेसिपी में आप यूज कर सकते हैं। और सेम कटोरी से एक कटोरी मैंने दही डाला है। तो दही आप फ्रेश हो या तो खट्टी दही हो, दोनों ही आप इसमें डाल सकते हैं। दही और सूजी को मैंने अच्छे से मिला दिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ी गाढ़ी मुझे दिख रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डालकर और अच्छे से मिला दिया है। ये देखिए, तो बिल्कुल आपको इस तरह का घोल तैयार करना है। अभी मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढककर साइड में रख दी हूँ और यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रखा है और इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है और इसमें मैंने खड़ा जीरा डाला है और ये मैंने डाला अदरक, लहसुन, हरा मिर्च का पेस्ट। यहाँ पर मैंने डाला है मटर। तो मटर मैंने कच्चा ही डाला है, मैंने बॉयल मटर को यूज नहीं किया है। और इसे मैं दो से तीन मिनट तक मिलाकर इस तरह से भूंज लूँगी ताकि मटर भी है जो पक जाए। तो यहाँ पर मैं डालूँगी पनीर। तो पनीर को मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में करके डाला है। अगर फ्रेंड्स आपके पास पनीर हो तो आप ज़रूर इसमें डालिएगा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस रेसिपी को बिना पनीर को भी बना कर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे पास था तो मैंने डाल दिया, मुझे तो इसका फ्लेवर अच्छा लगा था खाने पर। तो यहाँ पर मैंने कद्दूकस किया हुआ गाजर डाला है, बॉयल किया हुआ मसला हुआ आलू डाला है और दोनों को अच्छे से मिलाकर भूंज लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से भूंज लिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें मिर्ची पाउडर डाला है। स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला। ये देखिए, अगर आपको मसाले के क्वांटिटी कम लग रही है तो थोड़ा बहुत और आप बढ़ाकर डाल सकते हैं। तो सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिलाकर दो से तीन मिनट तक और मैं भूंज लेती हूँ।
ऐसे मसाला भी कच्चा नहीं रहेगा और अच्छे से आलू जो भुंजा भी जाएगा। तो ऊपर से मैंने इसमें जीरा पाउडर डाला है। तो मैंने भूंजा हुआ जीरा पाउडर डाला है तो इसे ज़्यादा पकाने का आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और मेरा आलू का मिश्रण जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हो गया है। तो गैस को मैं अभी बंद कर देती हूँ, ऐसे साइड में भी रख देती हूँ। यहाँ पर सूजी में मैंने डाला है थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा पानी डाला है और इसे मैं अच्छे से मिला देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इस तरह का इसका घोल है जो आपको रेडी करना है। ना ज़्यादा ये गाढ़ा है, ना ज़्यादा ये पतला है। जैसे इडली का आप तैयार करते हैं घोल, बिल्कुल उसी तरह का आपको इसका घोल रखना है। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर पैन रखा है। एक चम्मच मैंने इसमें तेल डाल के अच्छे से फैला दिया है। अब सूजी वाला घोल को इसमें डाल दूँगी और इस तरह से चम्मच से, हल्के चम्मच से फैला देना है। जो मैंने आलू का मिश्रण रेडी किया है, इसके ऊपर से मैं इस तरह से डाल दूँगी और हल्के चम्मच से इसे दाबना भी है कि ताकि आलू का जो मिश्रण है बाहर ना निकले। ऊपर से मैं सूजी का जो घोल है उसी से इसको कवर कर देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसे कवर कर देना है। और इस नाश्ते को पकने में सिर्फ आपको दो मिनट लगेगा फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं लगेगा। बस मीडियम गैस पर इसे ही पकाना है। तो मैंने ढक्कन से इसे कवर कर दिया है। तो यहाँ पर दो मिनट हो गया है तो ढक्कन को मैं हटा लेती हूँ और इसे दूसरे साइड पलट देती हूँ। दूसरे साइड भी फ्रेंड्स आपको दो मिनट ही लगेगा इसे पकने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस नाश्ते को तैयार होने में। तो इसे ढक देती हूँ और दो मिनट हो गया और ये देखिए दूसरे साइड भी अच्छे से पक गया है। ये देखिए, तब मैं इसे निकाल लेती हूँ और सेम तरीके से जो बचा हुआ नाश्ता है उसे भी मैं तैयार कर लेती हूँ। तो इस नाश्ते को फ्रेंड्स आप चाहे तो बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं। जब आपको मन करे तब आप इसे गरम-गरम इस तरह से बनाए और किसी को भी आप सर्व कर सकते हैं। खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स, यकीन मानिए फ्रेंड्स। और इस नाश्ते के एक बार इस तरह से भी ट्राई करके आप ज़रूर से देखिएगा। सेम तरीका से इसे भी इस तरह से करना है।
ये देखिए, और यहाँ पर मैंने इसे टमाटर सॉस के साथ सर्व किया है क्योंकि ये नाश्ता मुझे टमाटर सॉस के साथ बहुत ही पसंद है फ्रेंड्स, तो इसलिए मैंने यहाँ पर टमाटर सॉस के साथ सर्व किया है। तो अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ कि अंदर का इसका दिखने में कितना सुंदर है फ्रेंड्स, और खाने में तो और भी आपको टेस्टी लगेगा। तो मेरी बेटी को और मुझे तो बहुत ही पसंद है। तो सुबह के टाइम तो मैं कभी नाश्ते में ये बना लेती हूँ या तो मैं अपनी बेटी को भी लंच में इस तरह से बना कर दे देती हूँ। तो इस नाश्ते को फ्रेंड्स आप चाहे तो अपनी मनपसंद चटनी हो, सॉस है, किसी के साथ इंजॉय कीजिए और एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जो मेरे वीडियो देख रहे, जो नहीं भी देख रहे, उनको मैं दिल से धन्यवाद कहती हूँ। फिर मैं मिलूँगी नई रेसिपी के साथ।